हेलो एवरीवन, ये टाटा स्टील चेस मास्टर का राउंड टेन का एक गेम है जिसमें वाइट में गुकेश खेल रहे हैं और ब्लैक में यहाँ पे प्रज्ञानंदा खेल रहे हैं। तो यहाँ पे जो शुरुआत की सी फोर से इंग्लिश ओपनिंग से की और सी फाइव सिमेट्रिकल वेरिएशन, यहाँ पे नाइट एफ थ्री आया, नाइट एफ सिक्स आया और नाइट सी थ्री आया और नाइट सी सिक्स आया। जितने भी नाइट थे सबको बाहर निकाला और दौड़ने के लिए तैयार। यहाँ पे सेंटर पे डी फोर आया और उसको कैप्चर किया, C takes D four, knight takes D four और फिर यहाँ पे ई सिक्स आया। प्रोबेबली इस बिशप को यहाँ पे जो स्क्वायर है बी फोर का वहाँ पे रखने के लिए आप इसको पिनिंग वाला जो गेम है वो खेल सकते हो, बट अभी के लिए यहाँ पे जो है ए थ्री से यहाँ पे काम चलाया वाइट ने, ताकि बिशप को आने नहीं देंगे हम। और यहाँ पे बिशप को ई सेवन पे मजबूरी में रखना पड़ा क्योंकि इतना अच्छा से स्क्वायर उनके हाथ से चला गया। उसके बाद यहाँ पे सेंटर पे जो था वो जो था खेला गया ई फोर। तो यहाँ पे जो कहानी होती है कि ये दोनों इसको अटैक कर रहे होते हैं, किंग नहीं कर रहा होता एक्चुअल में <laughs> दो नाइट यहाँ पे इसको अटैक कर रहे होते हैं। तो इसको आपको किसी तरह से पिन करना होता है और इस नाइट जो था इस नाइट से इसको विन करना होता है, मतलब ये आइडिया होता है जनरली। उसके बाद यहाँ पे कैसल किया, नाइट एफ थ्री आया और उसके बाद है क्वीन ए फाइव। तो जो पिनिंग का गेम था वो अभी तक बरकरार है। आप बिशप से नहीं खेल सकते तो क्या हुआ, तो क्वीन से तो खेल ही सकते हैं हम लोग। फिर उसके बाद आया बिशप डी टू, जो आपके पिनिंग वाला गेम था उसको थोड़ा सा ब्रेक लगाया। फिर आया क्वीन एच फाइव। तो जनरली क्वीन को यहाँ से इधर मूव किया, जो कि अलग ही tactics है। आप राजा की तरफ इसको प्लेस कर रहे हो, फ्यूचर में नाइट वाइट और मे बी इस बिशप को सेंटर में ओपन करके ला सकें, तो पॉसिबल आइडिया हो सकता है यहाँ पे। बट यहाँ पे खेला गया रुक जी वन, जो कि बहुत ही डिफरेंट काइंड की मूव है। और उसके बाद यहाँ पे सेंटर पे अटैक किया डी फाइव से और उसके बाद खेला गया जी फोर। तो पॉसिबली आप नाइट से इसको ले सकते हैं, बट कोई ट्रिक तो नहीं है ऐसा। बट यहाँ पे जो ब्लैक ने उसको एक्सेप्ट किया और नाइट टेक्स जी फोर खेला गया। उसके बाद यहाँ पे सी टेक्स डी फाइव खेला गया, सेंटर पे जितने पॉन थे उस पे अटैक। फिर ई टेक्स डी फाइव खेला गया और फिर नाइट ने उसको कैप्चर किया। तो यहाँ पे आप देखोगे ये रुक इस फाइल में ओपन है, फ्यूचर में कभी ये नाइट यहाँ पे जंप करने के लिए तैयार है और मे बी बिशप भी यहाँ पे आ सकता है। तो काफ़ी जो चांसेस हैं वाइट के यहाँ पे पॉसिबल हैं। तो उसके बाद यहाँ पे खेला गया है बिशप सी फाइव। तो सबसे पहले जो ये वाला पॉन था इस पे आप डबल अटैक कर रहे हो और मे बी इस पॉन को कैप्चर करके आप इस जो आपका यहाँ पे रुक है उस पे अटैक कर सकते हो। बट यहाँ पे खेला गया पहले क्वीन ई टू।
जो कि एक अच्छी मूव है यहाँ पे, क्योंकि जनरली लोग क्या खेल सकते हैं यहाँ पे रुक जी टू में भी वो थोड़ा सा अच्छा नहीं होता, बट यहाँ पे खेला गया क्वीन ई टू। अगर आप इसको कैप्चर भी करते हो इस तरीके से तो आप जो है क्वीन से उसको कैप्चर कर लोगे, और नाइट से आपको सपोज कैप्चर करते हो तो आपके पास जो आइडिया है कि यहाँ से आप चेक दे सकते हो और इस क्वीन को आप विन कर सकते हो। बहुत ही अच्छा आइडिया है यहाँ पे। तो ये ना खेलते हुए क्वीन ई टू के बाद यहाँ पे खेला गया जो आइडिया था नाइट जंप का, उसको बिल्कुल मतलब ख़त्म कर दिया। आप सीधा रुक से ले सकते हो, पॉन को पुश कर दिया एफ फाइव। तो अब आप क्या करोगे, तो आपने पहले नाइट को खेला आ, आप एफ फोर पे, क्योंकि सीधा आप क्वीन पे अटैक करो। नाइट ने बोला चलो यार मैं चेक दे के अटैक नहीं कर सकता, तो सिंपली जाके ही अटैक कर लेता हूँ। तो उसके बाद आपने क्वीन को बचाया यहाँ पे एफ सेवन पे, और उसके बाद ये मूव खेलेगी रुक जी टू। में भी आप यहाँ पे और अच्छी मूव खेल सकते थे, क्योंकि बहुत सारे जो इंजन हैं ये मूव उतनी अच्छी नहीं बता रहे, बट मुझे तो रुक जी टू सही लग रहा है। आ, और यहाँ पे रुक आया रुक जी टू पे, उसके बाद क्वीन आया ई सेवन पे, और यहाँ पे बहुत सारे वेरिएशन है, मैं सबको नहीं खेल सकता यहाँ पे, तो सिंपली मैं जो गेम में हुआ वो बताता हूँ। ई फाइव हुआ, कैप्चर हुआ यहाँ पे नाइट सी से टेक्स ई फाइव, यहाँ पे फिर लॉन्ग कासल किया जो कि एक अच्छी चाल है। उसके बाद यहाँ पे बिशप डी सिक्स खेला गया और यहाँ पे बिशप सी थ्री खेला गया और यहाँ पे कैप्चर किया और फिर यहाँ पे क्वीन से कैप्चर किया एफ थ्री पे। एफ थ्री पे गेम हुआ। फिर आया आपका बिशप में भी जो आइडियाज़ थे यहाँ पे इस बिशप के आने के लिए उसको रोका गया। फ्यूचर में आप नाइट को भी कहीं जंप करा सकते हो इधर, पॉसिबली इस स्क्वायर पे आप कवर कर सकते हो, इस नाइट को यहाँ से हटा सकते हो, पॉसिबल आइडियाज़ हो सकते हैं ये। बट आपने पहले एच थ्री खेला, उसके बाद यहाँ पे जो यहाँ पे जो बिशप था उसको हटाए हटाने की कोशिश, क्योंकि आप इसको कैप्चर करोगे तो आप नाइट से कैप्चर कर लोगे। अगर आप इसको कैप्चर करोगे पहले तो आप पहले पॉन से कैप्चर करोगे, क्वीन पे अटैक होगा, फिर उसके बाद ये हटाओगे तो आप पॉसिबल इसको ले सकते हो, मतलब यहाँ तो नहीं हटाओगे, बट आइडिया ये हो सकता है। फिर यहाँ पे नाइट से कैप्चर किया, नाइट टेक्स ई सिक्स, उसके बाद यहाँ पे क्वीन से कैप्चर किया ई सिक्स, और उसके बाद यहाँ पे एच से कैप्चर किया जी फोर। फिर बी बिशप ने उसको सी थ्री को कैप्चर किया तो आपने पॉन से उसको कैप्चर किया। फिर उसके बाद है रुक ए टू डी एट, और उसके बाद पॉन से आपने कैप्चर किया एफ फाइव को।
फिर आपने रुक ले लिया डी वन पे चेक दिया और क्वीन से हमने रुक डी वन जो रुक था उसको हमने कैप्चर किया। फिर उसके बाद क्वीन ए टू आया। पॉसिबल चांसेस अब अब यहाँ पे एक पीस अप हो और maybe I don't know, let's see. उसके बाद बिशप डी थ्री आया और रुक आया आपका ई एट पे। तो पहले रुक को लिफ्ट किया जी फोर पे, फिर queen capture A three check, फिर क्वीन किंग को डी टू लेके गए, फिर उसके बाद क्वीन बी टू चेक आया और उसके बाद क्वीन सी टू डिफेंड करते हुए सारी तरफ से पहले अपने किंग को सेव कर दो, उसके बाद अटैक पे लग जाओ। उसके बाद यहाँ पे क्वीन आया बी सिक्स पे, मे बी इस पॉन पे अटैक। तो आप खेलोगे क्वीन ए टू चेक पहले। ओके, आपने चेक दिया, मे बी किंग मूव हो, तो किंग मूव हुआ एच एट पे। तो उसके बाद यहाँ पे रुक आया, जो आपका ये वाला जो स्क्वायर था उसको ब्लॉक किया, ठीक है, ये भी अच्छा मूव। और उसके बाद यहाँ पे क्वीन जो है जो इस तरफ से चेक देते हुए आपको किंग को मूव करना पड़ेगा पॉसिबली। तो किंग मूव हुआ सी टू पे, फिर उसके बाद क्वीन आई यहाँ पे एच टू पे, आपके स्पॉन पे अटैक और चेक देने की थ्रेट। फिर उसके बाद यहाँ पे आया क्वीन एफ सेवन, आपके जो रुक है उस पर कैप्चर करने की थ्रेट में भी रुक यहाँ आ सकता है, लेकिन ये कैप्चर होगा, कैप्चर होगा, पर यहाँ पे आप चेकमेट कर सकते हो। तो इसलिए आइडियाज़ यहाँ पे पहले क्वीन से कैप्चर किया एफ टू, उसके बाद किंग को मूव किया बी थ्री पे, फिर रुक जी एट आया और उसके बाद यहाँ पे बिशप आया सी फोर पे। तो पॉसिबली आपने इस बैटरी को तैयार कर दिया इसको कैप्चर करने के लिए, चेक चेकमेट करने के लिए। तो आप शायद रुक को हटाओ, तो रुक बी एट आया। तो यहाँ पे अब मे बी आप इस वाले को खेल सकते हो, फिर क्वीन यहाँ चेक आएगा, बट अब सबसे पहले क्वीन को ई सेवन पे लेके गए। मे बी इस पॉन को पुश करने की तैयारी, बट आप पहले पॉन को कैप्चर करोगे और रुक से यहाँ पे चेक दोगे, तो रुक कैप्चर कैप्चर, आप फिर क्वीन को बीच में लाना पड़ेगा, तो पॉसिबली ये हो सकता है। बट यहाँ पे सबसे पहले एच फाइव खेला, जो बैक रैंक का जो यहाँ पे मेट का खतरा था उसको दूर करने की कोशिश की गई। फिर यहाँ पे क्वीन जी फाइव आया और मे भी इस पॉन पे अटैक, आप इसको बचाने के लिए इसको पुश कर सकते हो। तो यहाँ पे क्वीन एफ थ्री आया पहले, आपने बोला कि क्या पुश करना, सीधा सीधा ले जाएंगे, तो आप रुक को यहाँ ला सकते हो, क्यों नहीं ला सकते। रुक एच फोर, उसके बाद क्योंकि यहाँ फिर हम कैप्चर करने की थ्रेट लेंगे और यहाँ पे डी वन से चेक दिया पहले, सोचा कि चेक से कुछ होगा और रुक मे भी आ सके, तो यहाँ पे किंग जो है बी टू पे आ गया। तो अब आपके पास कहाँ है चेक? अब आपके पास ये स्क्वायर चेक का जो कवर कर रखा था और ये स्क्वायर जो चेक का था वो इस बिशप ने कवर किया हुआ है। यहाँ पे आप चेक दे नहीं सकते और यहाँ से भी आप चेक दे नहीं सकते, और पॉसिबली जितने भी स्क्वायर हैं ये चेक वाले वो कवर हैं, तो यहाँ से आपको चेक नहीं पड़ रहा, पर तो आप चेक तो दे नहीं सकते, तो करोगे क्या अब? अब तो ये कैप्चर हो गई। तो यहाँ इस पॉइंट पे जो है वो ब्लैक ने रिज़ाइन कर दिया। तो आई होप आपको ये गेम पसंद आया होगा। I think thank you.